हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास आपका फिक्स्ड प्रीपोजिशन का पार्ट नंबर थर्टी थ्री और अकॉर्डिंग टू this book ये पार्ट आपका आखिरी है, लेकिन आपके त्रिगीतम सर के हिसाब से ये पार्ट आखिरी नहीं है। एक पार्ट मैं और लाऊंगा, लेकिन एडिशनल वर्ड और फिक्स्ड प्रीपोजिशन जब एक बार कंप्लीट हो जाए उसके बाद मैं लाऊंगा। अभी आप लोग इस बुक को कंप्लीट करो और वो आखिरी पार्ट में मैं आप लोगों को बहुत कुछ नॉलेज देने वाला हूँ। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाऊंगा, CLOZE TEST उठाऊंगा और fix fill in the blanks जो है इसके थ्रू भी मैं एग्जांपल लेकर के आपको बताऊंगा कि ये sp BAKSHI का बुक कर लेना एनफ है या नहीं है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर sp BAKSHI बुक से फिक्स्ड प्रीपोजिशन कर लो और इसके अलावा इसके बाहर भी कोई क्वेश्चन पूछ देता है तो भी आप एग्जाम में कर पाओगे। इसके लिए मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा आखिरी पार्ट में। हाँ, आखिरी पार्ट में लाऊंगा एक बार जब फिक्स्ड प्रीपोजिशन तो आज तो कंप्लीट करा रहा हूँ और एडिशनल वर्ड भी जब कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद में लाऊंगा। आप लोग वेट करना तब तक, और अच्छे तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि कैसे यूज़ करने हैं एग्जाम में, कैसे ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं और कैसे समझने हैं चीज़ों को, कैसे कनेक्ट करने हैं चीज़ों को। और आखिरी बार मैं एक बात बताना चाहता हूं आप लोगों को इससे रिलेटेड, fixed Prepositions से रिलेटेड, कि आप लोग इसको रट्टा मत मारना। ये जो फिक्स्ड प्रीपोजिशन दिया है, इसका मीनिंग दिया है, इसको रट्टा नहीं मारना है आपको। ज़्यादा फोकस किसके ऊपर करना है, सेंटेंसेस के ऊपर। बार बार मैं दोहराया हूँ, फिर से आज मैं कह रहा हूँ आखिरी बार कि ये चैप्टर आपका कंप्लीट होने को है sp BAKSHI, और आपको ज़्यादा फोकस किस पे करना है तो सेंटेंस के ऊपर इस चैप्टर में। बाकी चैप्टर को आप डायरेक्टली रट्टा मार सकते हो, लेकिन क्या है कि फिक्स्ड प्रीपोजिशन में आपको ज़्यादा ध्यान देना है इसके सेंटेंसेस के ऊपर। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर देते हैं आज का क्लास। और ये आखिरी पार्ट है तो मैं बता देना चाहता हूँ सबको कि मैं लोगों को पर्सनली गाइड भी करता हूँ। जो लोग नए हैं, नहीं जानते इसके बारे में, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करोगे, मैं आपको बताऊंगा, गाइड करूंगा कि सिर्फ काम पढ़ाना नहीं है मेरा, पढ़ाने तक सीमित नहीं है। मैं आपको चाहता हूं कि PERSONAL GUIDANCE के तहत मैं आपको हर एक वर्ड्स को याद करा दूं, आपके दिमाग में बिठा दूं। इसके लिए मैं नाइन मंथ्स का टाइम लेता हूं आप लोगों से, और इसके अंदर टास्क देता हूं, पर वीक के हिसाब से टास्क देता हूं, आपका हिसाब किताब रखता हूं, और टेस्ट भी देता हूं, ऑनलाइन टेस्ट। ऑनलाइन टेस्ट वो जैसे आपके एग्जाम में होते हैं बिल्कुल सेम पैटर्न पे मैं लेता हूं। तो आप लोग इसको फॉलो करोगे, बहुत फ़ायदा होगा आपको। और कंप्लीट sp BAKSHI के वोकैबुलरी को सिखाने का मैं प्रॉमिस करता हूं, और पूरे जिम्मेवारी के साथ, जिम्मेदारी के साथ पूरा मैं जिम्मेवारी लेता हूं कि आप इसको याद कर पाओ मेरे PERSONAL GUIDANCE के अंदर। और जो लोग नहीं जानते टेलीग्राम ग्रुप के बारे में, ये ग्रुप है आपका trigitam फोर एम क्लब। यहाँ सर्च करोगे टेलीग्राम पर सिर्फ त्रिगीतम, आपको ये ग्रुप मिल जाएगा, वहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हो। अब जरा बात करते हैं आज के फर्स्ट जो वर्ड है उसके बारे में। देखिए ये है वर्स इन। क्या है? Verse in. Verse in का मतलब क्या होता है? इसको भी वर्स ही पढ़ते हैं। देखो है ना, जिसको बोलते हैं बद से बदतर, तो ये बुरा वाला वर्स है, तो ये वर्स नहीं है, ये वाला वर्स है। और इस वर्स का मतलब श्लोक भी होता है इंग्लिश में, जैसे श्लोक वगैरह हिंदी में पढ़े होगे कभी, तो इंग्लिश में इसको वर्स कहते हैं। लेकिन वर्स इन का मतलब होता क्या है, तो इसका मतलब होता है किसी चीज़ के ऊपर एक्सपर्ट इन होना। तो यहाँ पर दोनों के साथ इन लगा हुआ है, वर्स के साथ भी और एक्सपर्ट के साथ भी। ये दोनों वर्ड कहीं भी मिल जाए तो इसका मतलब समझ जाना कि इसका मतलब होता है किसी चीज़ में कुशल होना, निपुण होना, ये कहलाता है वर्स इन, एक्सपर्ट इन। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दिया, आप अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे। यहाँ दिया she is versed in the art of cooking, मतलब वह खाना बनाने के आर्ट में, कला में बहुत ज़्यादा क्या है, निपुण है, निपुण है, कुशल है। नेक्स्ट है आपका तीन वर्ड है, तीनों एक ही सेंस में लिया गया है आपका, vote for, vote on, vote to. क्या है इसका मतलब? तो वोट फॉर जब भी हो तो किसी पर्सन का वहाँ पे मेंशन किया हुआ रहेगा, है ना। जैसे यहाँ पर वोट फॉर है तो क्या है, पॉलिटिशियन के बारे में, एक पर्सन के बारे में दिया हुआ है। वोट के साथ अगर ऑन है तो समझ जाना ये वाला वर्ड आपको जरूर मिलेगा, ये है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन का मतलब होता है क्या है, तो प्रस्ताव, जैसे बोलते हैं ना कि विधानसभा में या फिर लोकसभा में एक रेजोल्यूशन लाया गया, प्रस्ताव को लाया गया, बाद में पास होगा कि नहीं ये बात की बात है, और जब वो पास हो जाता है तो एक बिल बन जाता है, वो बिल कहलाने लगता है, वो रेजोल्यूशन नहीं रह जाता। तो ये वर्ड आपका वहाँ पे रहेगा रेजोल्यूशन सेंटेंस में, तो समझ जाना कि वोट के साथ ऑन लगेगा। और वोट के साथ अगर टू है तो यहाँ पर एक वर्ड होगा कि किसी अथॉरिटी के लिए, जैसे आप कह सकते हो किसी अधिकार के लिए किसी को चुना जाना, है ना, किसी को चुनना, वोट देना, तो वो कहलाता है। जैसे यहाँ पर पावर के लिए किसी को चुना गया है तो यहाँ पर उसको एक अथॉरिटी मिल रहा है, तो ये वर्ड यहाँ पे रहेगा, तो समझ आना यहाँ पे वोट के बाद टू लगाना है। लेकिन तीनों का सेंस किस में है, तीनों का सेंस है किसी चुनाव में किसी को चुनना, ठीक है। और थोड़ा सा जो माइनर फर्क होता है ये आपको मैं अभी समझा देता हूँ, जरा ध्यान से समझो। ये आपका वोट फॉर, इसका मतलब क्या कहेंगे, तो इसका मतलब आप कहेंगे कि किसी व्यक्ति के लिए वोट देना, किसी व्यक्ति को जिताने के लिए मतदान देना। और मतदान का क्या मतलब होता है, दान का मतलब होता है डोनेट करना, और मत का मतलब होता है अपना राय, कि मैं अपना राय इसके पक्ष में रखता हूँ, इसलिए वो मतदान कहलाता है। तो वोट फॉर का मतलब है किसी व्यक्ति के लिए वोट देना, जैसे यहाँ पर है, और व्यक्ति वो मेंशन रहेगा, है ना। देखो यहाँ पे जैसे है I don't vote for worthless politicians, मतलब मैं बेकार घटिया पॉलिटिशियन के लिए वोट नहीं करता, अपना मतदान नहीं देता। नेक्स्ट आपका वोट के साथ ऑन, और यहाँ पर वर्ड आपको मिलेगा रेजोल्यूशन। तो यहाँ पर क्या है इसका मीनिंग, तो वोट ऑन का मतलब होता है किसी प्रस्ताव पर सहमति देना, अपना स्वीकृति देना, अपना राय देना, ये कहलाता है आपका वोट ऑन। ऐसा नहीं कि वोट देना ही है इसका मीनिंग, इसका मीनिंग है जैसे आप जिस जिस सेंस में लेते हो वोट देना, मतदान देना, इस सेंस में तो है ये, लेकिन एग्जैक्ट उसका ये मीनिंग नहीं है। यहाँ पर अगर वोट ऑन है तो कहने का मतलब है जब भी कोई प्रस्ताव आपके समक्ष रखता है, लाता है, तो क्या करते हो, उस पर आप सहमति देते हो, अपना स्वीकृति देते हो, तो ये कहलाता है वोट ऑन, मतलब किसी प्रस्ताव पर अपना स्वीकृति देना, सहमति देना।
जैसे यहाँ पर है the members voted on the resolution, मतलब मेंबर लोगों ने क्या किया, सदस्य लोगों ने उस प्रस्ताव के ऊपर सहमति अपना दर्ज किया, सहमति दिया, है ना, अपना स्वीकृति दिया। Which was passed by majority, जो बहुमत के साथ क्या हुआ, पास किया गया। मतलब बहुत सारे लोगों ने इसके पक्ष में था तो सारे मेंबर्स ने भी क्या किया, उसके ऊपर अपना सहमति दर्ज कराया, अपना स्वीकृति दिया। नेक्स्ट आपका वोट टू, मतलब क्या है कि किसी को पावर देने के लिए क्या करना, किसी को कोई अधिकार देने के लिए चुनना। तो यहाँ पर है he was voted to power, मतलब वह पावर के लिए चुना गया था। विथ थम्पिंग मेजोरिटी, थम्पिंग का मतलब होता है एकदम बेजोड़ मेजोरिटी के साथ, मतलब जिसको बोलते हैं एकदम नहीं हारने के लायक, है ना। तो बहुत ज़्यादा मेजोरिटी के साथ उसको क्या किया, वोट दिया गया, उसको अधिकार के लिए चुना गया किसी व्यक्ति को। अब यहाँ पर देखो तीनों का सेंस है चुनने से रिलेटेड। अब अगर यहाँ पर कह दिया जाता है कि fixed Prepositions है तो वोट के साथ अलग अलग प्रीपोजिशन आ रहा है, तो ये तो फिक्स्ड हुआ नहीं। तो आपको किस पर ध्यान रखना है, इसके सेंटेंस के ऊपर ध्यान रखने हैं। जैसे मैं वोट के ऊपर दो और बातें बताना चाहता हूँ। जैसे है यहाँ पर वोट के साथ आपका आता है ऑफ, डबल एफ है यहाँ पे, वोट ऑफ, और इसी का मीनिंग होता है वोट आउट। अगर वोट ऑफ रहे या फिर आपका वोट यहाँ पे वोट ऑफ या फिर वोट आउट रहे। देखो मेरा पेन चल नहीं रहा, पता नहीं क्या हो गया इसको। एक सेकंड आप लोग थोड़ा सा रुकना, मैं इसको थोड़ा करेक्ट कर लेता हूँ, क्या पेन में प्रॉब्लम है। हाँ अभी सही है। देखिए एक है आपका वोट ऑफ, और फिर इसी का मीनिंग होता है अगर वोट ऑफ रहे या फिर वोट के साथ अगर आउट रहे, इसको बोल सकते हैं वोट आउट। दोनों का मीनिंग होता क्या है, तो इसका दोनों का मतलब होता है कि किसी को हरा देना, युद्ध में नहीं हराना, किसी चुनाव में, है ना, किसी चुनाव में हरा देना, ये कहलाता है वोट ऑफ और फिर वोट आउट। और अगर वोट के साथ इन रहा, यहाँ पे आउट है और यहाँ पे इन है, तो इस वोट इन का मतलब होता है चुनाव में किसी को जिता देना। तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखने हैं। और मुझे लगता है इतने सारे जो दिए हुए हैं इस बुक में fixed Prepositions, आप प्रैक्टिस कर लोगे इसके सारे सेंटेंस को तो कोई भी एक्स्ट्रा भी दे देना तो आप समझ जाओगे। ये मैं आखिरी वीडियो में बताऊंगा, तब आपको पता चलेगा कि हाँ कि सर जो भी बता रहे थे कितना सटीक बता रहे थे और क्या तरीका होता है इसका, ये मैं आपको आखिरी वीडियो में बताऊँगा। तो वोट आउट है मतलब चुनाव में किसी को जीत आ, हरा देना, और अगर वोट इन है मतलब क्या, उसको अंदर बुला लेना, यही तो सेंस निकलता है। आउट मतलब बाहर कर देना, इन का मतलब बाहर बुला लेना, मतलब इसका मतलब इन का मतलब किसी को जिता देना चुनाव में, और इसका मतलब किसी को चुनाव में हरा देना। ठीक है, अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट के बारे में।
नेक्स्ट क्या है आपका, जरा देखो, वेंचर अपॉन। देखो ये वर्ड बहुत बार आप लोगों ने सुन चुका होगा, अभी मुझे लगता है बहुत बार मैं इस वर्ड को मिला हूँ और एडिशनल वर्ड में या फिर जो भी सिनोनिम एंटोनिम में कहीं ना कहीं मुझे ये मिला है और बताया भी हूँ। तो वेंचर अपॉन हो या फिर वेंचर ऑन हो, बात सेम है। अपॉन और ऑन जो होता है ऑलमोस्ट सेम सेंस देता है, सेम प्रीपोजिशन का मीनिंग देता है। इसके ऊपर ज़्यादा आपको डेप्थ में नहीं जाना है, सेम इसका मीनिंग होता है। तो वेंचर अपॉन हो या फिर वेंचर ऑन हो, देखो क्या इसका मीनिंग होता है। तो इसका मतलब होता है कोई जोखिम भरे व्यवसाय या फिर किसी जोखिम भरे बिजनेस को अपने हाथों लेना। मैं पहले भी बताया हूँ, याद होना चाहिए आप लोगों को। तो जोखिम भरे व्यवसाय को अपने हाथों लेना, इसका क्या मतलब है कि वैसा व्यवसाय को अपने हाथ में लेना जिसमें रिस्क है, वो फेल भी हो सकता है, वो सक्सेस भी हो सकता है। तो इस तरीके से रिस्क से भरे, जोखिम से भरे व्यवसाय को, बिजनेस को अपने हाथों लेना, वो कहलाता है वेंचर अपॉन। और यहाँ पर अंडरटेकिंग है, इसका क्या मतलब है? अंडरटेकिंग का मतलब होता है व्यवसाय, बिजनेस। तो जरा देखो, ये भी याद रखना कि इसका मतलब भी व्यवसाय होता है। यहाँ पे क्या दिया है, इसका मीनिंग क्या होगा फिर? मीनिंग तो मैं बता दिया, इसका सेंटेंस क्या दिया, he did not dare he did not dare to venture upon new enterprise. देखो एंटरप्राइज का भी मतलब होता है व्यवसाय, और फिर इसको कह सकते हो नई योजना या फिर नया व्यापार जो होता है, नया बिजनेस होता है, उसको कहते हैं एंटरप्राइज। बिजनेस का मतलब इन सिंपल में लेते हैं कि इसका मतलब व्यवसाय होता है, लेकिन एंटरप्राइज का मतलब होता है नया बिजनेस, नया नई योजना कोई। तो तीन मीनिंग यहाँ पे सीखे। वेंचर का मतलब ही व्यवसाय होता है, अंडरटेकिंग का मतलब भी व्यवसाय होता है, और वेंचर का मतलब दूसरा सेंस होता है जोखिम भरे काम, है ना। जोखिम भरे कामों को भी बोला जाता है, जो साहसी साहसिक कार्य होते हैं उसको भी कहते हैं वेंचर, जिसमें साहस की आवश्यकता होती है उसको वेंचर कहते हैं। और एंटरप्राइज का मतलब भी सीख गया क्या कि नई योजना या फिर कोई नया व्यापार। यहाँ पर दिया है he did not dare to venture upon, मतलब वह नए बिजनेस में, न्यू एंटरप्राइज में, नए बिजनेस में, नई योजना में क्या नहीं किया, वह साहस नहीं किया, है ना। He did not dare to मतलब वह साहस नहीं किया वेंचर अपॉन करना। वेंचर अपॉन करना का मतलब उसमें आ, उस जोखिम भरे व्यवसाय को अपने हाथों में लेने का साहस नहीं किया, ये इसका मीनिंग है। तो बहुत सारे वर्ड को भी इसमें सीखे आप, अंडरटेकिंग, वेंचर, एंटरप्राइज। नेक्स्ट आपका when on, when of. देखो एक होता है इन when, बोलते हैं ना व्यर्थ में है, व्यर्थ में चला गया ये, तो वेन का मतलब ही होता है क्या, व्यर्थ या फिर बेकार, लेकिन यहाँ इससे कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर वेन के साथ अगर ऑफ आ जाता है तो इसका मतलब क्या हो जाता है, प्राउड ऑफ। प्राउड के साथ भी ऑफ है, वेन के साथ भी ऑफ है, तो इसका क्या मीनिंग होता है, इसका मतलब होता है घमंड होना, किसी चीज़ का अभिमान होना, ये कहलाता है when of या फिर प्राउड ऑफ। जरा देखो क्या दिया है यहाँ पे सेंटेंस में, दो रिच, यद्यपि वह क्या है, रिच है, she is not vain of her wealth, मतलब वह अपने धन के लिए अभिमान नहीं करती, घमंड में नहीं है, ऐसा इसका मीनिंग है। तो when of का क्या मतलब होता है, किसी चीज़ का घमंड होना, किसी चीज़ का अभिमान होना।
नेक्स्ट है आपका, देखो दोनों एक ही वर्ड से मिले बने हैं, वेक्स्ड विथ और वेक्स्ड के साथ एट आया है, क्या अर्थ है इसका? तो अभी तक तो मुझे लगता है जो स्टूडेंट बहुत वीडियो देख चुके होंगे फिक्स्ड प्रीपोजिशन के, तो आपको पता चल गया होगा कि विथ तभी लगता है जब कोई पर्सन आने वाला होता है, एट तभी लगता है जब कोई चीज़ आने वाला है। जैसे मैं कहता हूँ ना कि मैं एक चीज़ बोलूँ, मतलब क्या चीज़ का क्या मतलब, चीज़ का मतलब वो वाला चीज़ नहीं जिसको पनीर पनीर कहते हैं ना, पनीर वाला चीज़ नहीं, मतलब बोलते हैं ना अपने बोलचाल की भाषा में कि क्या मैं एक चीज़ बताऊँ, मतलब क्या कोई थिंग बताने वाले हो, कोई बात बताने वाले हो, तो उस थिंग के अंदर कोई बात भी हो जाती है, और फिर उस थिंग के अंदर किसी का बिहेवियर हो सकता है, कोई वस्तु भी हो सकता है, कोई एक्शन हो सकता है, किसी का कंडक्ट हो सकता है, मिसकंडक्ट, गुड कंडक्ट, है ना, जिसको बोलते हैं आचरण, तो वो सब भी आते हैं किसके अंदर, थिंग के अंदर। तो अभी तक तो आप एक्सपर्ट हो गए होंगे कि विथ जहाँ भी आता है ज़्यादातर केस में पर्सन आता है, उसके बाद एट है तो कोई चीज़ आती है, और चीज़ें के चीज़ों में क्या क्या हो सकते हैं, एक्शन, थिंग्स मतलब वस्तु, बिहेवियर, कंडक्ट, ये सब हो सकते हैं। अब यहाँ पे एग्जाम्पल से समझोगे, don't get vexed with me मतलब मेरे से परेशान मत हो, इसका ये मीनिंग है। वेक्स्ड वेक्स्ड विथ का मतलब किसी व्यक्ति से परेशान होना, तंग होना, तो मेरे से प्लीज़ परेशान मत हो। नेक्स्ट है I am vexed at my brother's absence, मतलब मेरा भाई जो अब्सेंट है, अब्सेंस उसके अनुपस्थिति का क्या है, मुझे बहुत चिंता है, है ना, बहुत परेशान हूँ मैं, तंग हो गया हूँ, तो उसकी अनुपस्थिति पर मैं क्या हूँ, चिंतित हूँ, है ना, परेशान हूँ, तंग हूँ, तो ये इसका मतलब है। वेक्स्ड एट का मतलब किसी के अब्सेंस के ऊपर यहाँ बोल रहा है कि वो परेशान है। नेक्स्ट आपका वेट अपॉन, वेट अपॉन है। अब जरा देखो यहाँ पर इंतजार करने से सेंस में नहीं है, देखो क्या है वेट अपॉन का मतलब, और वेट के साथ अगर फोर आ गया तो क्या है, तो वेट के साथ अगर फोर आया है मतलब किसी व्यक्ति के लिए या फिर किसी वस्तु के इंतजार में होना, ठीक है। ये थिंग में वही सारी चीज़ें आ सकती हैं, वस्तु, बिहेवियर, कंडक्ट, एक्शन, एक्शन हो सकता है खास करके यहाँ पर एक्शन के सेंस में। तो ज़रा देखो वेट के साथ अगर फोर है मतलब किसी व्यक्ति के लिए क्या करना, किसी पर्सन के लिए इंतजार करना। और अगर वेट के साथ अपॉन है तो इसका मतलब होता है जिसको बोलते हैं अटेंड, अटेंड अपॉन। देख लो अटेंड के साथ भी अपॉन है और वेट के साथ भी अपॉन है, और इन दोनों का मतलब क्या होता है, किसी की सेवा में होना। जैसे मान लिया जाए कोई प्रधानमंत्री कोई कंट्री जा रहे हैं दूसरे कंट्री, तो उसके आजू बाजू रहते हैं ना दो चार सेवक, तो किसी के सेवा में होना ये कहलाता है वेट अपॉन। और उन सेवकों को क्या कहा जाता है, आप एक वर्ड जानते होंगे अटेंडेंट, है ना, अटेंडेंट, अटेंडेंट, है ना। इस अटेंडेंट का क्या मतलब होता है, तो सेवक होता है, तो ये यहीं से आया है अटेंड अपॉन, आप समझ सकते हो। तो वेट अपॉन हो या फिर अटेंड अपॉन हो, इसका मतलब होता है टू सर्व करना, मतलब सेवा करना, किसी की सेवा में होना। जैसे यहाँ पर दिया है एग्जाम्पल में, who is waiting on this table, मतलब इस टेबल के ऊपर कौन सेवा में है। मतलब आप अगर होटल जाते हो तो होटल में आप क्या पूछते हो कि कोई यहाँ पर वेटर है क्या, तो वेटर यहीं से आया है, यहीं से वर्ड आया है वेटर का मतलब इंतजार करने वाला नहीं, सेवा में कौन है यहाँ पर इस टेबल पर, ये पूछने की कोशिश कर रहा है। तो वेट अपॉन का मतलब, अटेंड अपॉन का मतलब होता है टू सर्व करना, किसी की सेवा में होना।
नेक्स्ट आपका वेट के साथ फॉर, इसका मतलब किसी व्यक्ति के लिए इंतजार करना। यहाँ पर दिया है he is waiting for her, मतलब वह उसका इंतजार कर रहा है, है ना, किसी का इंतजार कर रहा होगा वो। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट के बारे में। नेक्स्ट क्या है आपका, यह है वेरी ऑफ। देखो आप बहुत सारे वर्ड पढ़े होंगे वेयर से रिलेटेड, जैसे कि आप कह सकते हो टेयर एंड वेयर पढ़े होगे, है ना। कोई टेक्निकल बंदा होगा तो पता चला होगा उसको, जैसे इंजीनियर लोग खास करके, जैसे टायर का घिस जाना ये कहलाता है टेयर एंड वेयर हो जाना, किसी वस्तु का घिस जाना, पुराना हो जाना, ये कहलाता है टेयर एंड वेयर। तो इसी सेंस में है ये वेरी, वहीं से आया है, जिसका मतलब होता है क्या है, तो थक जाना। वेरी ऑफ का मतलब होता है कि थक जाना, उब जाना, इसका ये मतलब होता है। अब ज़रा देखो यहाँ पर क्या है, और थिंग दिया है मतलब किसी चीज़ से थक जाना, मतलब कोई काम से थक जाना, खेल से थक जाना, है ना, बोलते बोलते मेरे साथ थक जाना। तो वेरी ऑफ का क्या मतलब होता है, उब जाना, थक जाना। यहाँ पर क्या दिया है, he was weary of study, मतलब क्या है कि वह पढ़ते पढ़ते क्या हो गया, थक गया था, है ना। वह अपने स्टडी से क्या हो गया था, थक गया था, उब गया था, बोर हो गया था। इसका सिंपल मीनिंग बोर हो गया था। एंड रिटायर्ड टू बेड, और क्या हुआ, आराम करने के लिए बेड पर चला गया, मतलब बेड पे लेट गया। अब यहाँ पे एक फ्रेज आता है आपका, देख लो, सीख लो इसको, रिटायर्ड टू बेड, ये आपका एक फ्रेज है। एक फ्रेज का मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, अभी मैं प्रॉमिस नहीं करता कि नियर फ्यूचर में बनाऊं, लेकिन बहुत शानदार तरीके से मैं अपना बुक जो लिख रहा हूं अभी, वो दो चैप्टर से स्टार्ट हुए हैं। और फर्स्ट चैप्टर है आपका एक बहुत ही अच्छा सेंटेंसेस हो गए उसमें, ताकि आप ग्रामर भी सीख पाओगे और ट्रांसलेशन भी सीख पाओगे। सेकेंड चैप्टर ही है आपका ये फ्रेज़ के बारे में। फ्रेज होता क्या है उसके बारे में आप क्या सीखोगे, उसमें आप सीखोगे कि कैसे कॉमन एरर के क्वेश्चन में कभी कभी जैसे लगता है ना आपका, जैसे मान लिया जाए कोई कहे, आज ही मैं किसी को एग्जांपल दे रहा था शायद, कि मैं कहता हूँ इन अ हरी, मतलब क्या होता है, जल्दबाजी में होना। अब कॉमन एरर के क्वेश्चन में एक सेंटेंस है जिसमें ये वाला फ्रेज है इन अ हरी, वो क्या करता है तुरंत इसी में सोचता है कि इसी में गलती है। क्यों? क्योंकि हर्री तो अनकाउंटेबल नाउन टाइप का कोई चीज़ है, तो इसके पहले अ कैसे आएगा, अनकाउंटेबल नाउन के पहले नहीं आता। तो इसका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, जिसको कहते हैं फ्रेज। तो फ्रेज का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, और उससे क्या पता चलेगा, आप कभी कंफ्यूज नहीं करोगे, अपने बोलचाल के भाषा में भी आप आसानी से यूज़ करोगे तो थोड़ा सा स्मार्ट बनोगे, है ना। स्मार्ट ये सब वर्ड्स होते हैं। तो फ्रेज सीखना बहुत ज़रूरी है आपके नॉलेज के हिसाब से भी और बोलचाल के हिसाब से भी। तो उसी तरीके से यहाँ पर रिटायर्ड टू बेड, इसका मतलब भी होता है आराम करने के लिए बेड पर जाना, ठीक है। और एक और सीख लो बेड से रिलेटेड, एक होता है off to bed, O double F I, off to bed. Off to bed का भी क्या मतलब होता है, तो नींद के मारे बेड पर जाना, मतलब सोने के लिए बेड पर चले जाना। और इसका मतलब ये नहीं समझ लेना, बेड पर जाने का बहुत सारा मकसद होता है, है ना, और तो बहुत सारे मकसद के लिए ये यूज़ नहीं करेंगे। जब आप नींद में आ गए हो, सोने का मन कर रहा है, तब बेड पे जा रहे हो, तब उसका मतलब क्या है, तब आप यूज़ कर सकते हो ऑफ टू बेड। इसका एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि मैं कहूँ कि my sweet baby is off to bed now, है ना, मतलब मेरी स्वीट बेबी जो है वो अब क्या है, नींद के मारे बेड पे लेटने जा रही है, है ना। अब फिर she is retired to bed, मतलब वो क्या है, अब बेड पे लेट चुकी है, अब फिर सोने के लिए, आराम करने के लिए चली गई है। तो ये दोनों का यूज़ कर सकते हैं। खास करके इसका यूज़ करते हैं ऑफ टू बेड का, कि जैसे आ, मैं पूछूं आपको क्या करने जा रहे हो, तो आप कहोगे कि I am off to bed now, I am off to bed now, मतलब मैं सोने को हूँ, मतलब मुझे सोना है, मैं सोने के लिए जा रहा हूँ। और इसका मतलब समझ सकते हो, जैसे मैं क्या बताया आपको, I am I am off to bed, मेरा थोड़ा पेन का कंडीशन ठीक नहीं है। I am off to bed का मतलब क्या है, इसका मतलब होता है I am going to bed, I am going to bed, मतलब बेड का दर्शन करने के लिए नहीं, सोने के लिए जाते हो तब आप कहते हो I am off to bed, ठीक है। तो इसको याद रखना दोनों को, ऑफ टू बेड का मतलब और रिटायर्ड टू बेड का मतलब क्या होता है। नेक्स्ट आपका वॉर्न अगेंस्ट और नेक्स्ट है आपका वॉर्न ऑफ, क्या मतलब है। तो देखो यहाँ पर अगर अगेंस्ट है तो वॉर्न अगेंस्ट का मतलब होता है क्या, तो इसका मतलब होता है किसी खतरे, लापरवाही, गलती के लिए चेतावनी देना। किसी बंदे को आप चेतावनी देते हो किसी खतरा होने का। और वॉर्न ऑफ है, इसका मतलब भी यहाँ पे खतरा दिया है, क्या फ़र्क है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। तो इसका मतलब है और वार्न ऑफ का मतलब होता है किसी खतरा के बारे में चेतावनी देना। लेकिन ये अगर ऑफ आ गया तो उसमें आपको रिफ्लेक्ट हो रहा होगा एक सेंस, एक सेंस कि अपने अनुभव के आधार पे, अपने लाइफ एक्सपीरियंस के आधार पे या फिर अपने स्टडी के अनुभव के आधार पे आप किसी को अगर वार्न करते हो, चेतावनी देते हो, तो वहाँ पे वार्न ऑफ आता है। और वार्न अगेंस्ट कहते हो मतलब क्या है, कोई खतरा आपके सामने आ ही गया है और उसके लिए आप क्या कर रहे हो, उसको चेतावनी दे रहे हो कि ये करोगे तो ये हो जाएगा, है ना। और इसी तरीके से अगर वार्न के साथ अगर डबल एफ वाला ऑफ आ जाता है, यहाँ पर सिंगल एफ वाला है, यहाँ डबल एफ वाला है, तो वार्न ऑफ का क्या मतलब होता है, इसका मतलब क्या होता है, तो वार्न ऑफ का मतलब होता है मना करना, किसी काम करने से किसी को रोकना, वो कहलाता है आपका वार्न ऑफ। और इस ऑफ में आपका डबल एफ है, तो तीनों को याद रखना। एक वार्न ऑफ है आपका क्या, कि किसी को किसी खतरे के बारे में चेतावनी देना अपने अनुभव के आधार पर। और अगर वार्न के साथ डबल एफ वाला ऑफ आया तो इसका मतलब होता है किसी को मना करना, किसी काम करने से रोकना, ठीक है। अब जरा देखो यहाँ पे मैं मीनिंग सबका बता दिया, क्या अर्थ है इसका यहाँ पे वार्न अगेंस्ट का। इसका अर्थ मैं बताया किसी खतरे, किसी गलती के लिए या फिर किसी लापरवाही के परिणाम को भुगतने के लिए चेतावनी देना, ऐसा कुछ सेंस है। यहाँ पे क्या है, I have already warned you against your carelessness, मतलब मैं तुम्हारी लापरवाही के लिए मैं तुम्हें क्या किया था, वार्न किया था, है ना, वार्न अगेंस्ट किया था, मतलब आपको चेतावनी दिया था। यहाँ पर है ही वो he warned the nation of financial crisis, मतलब मान लिया जाए मनमोहन सिंह जैसे बहुत पढ़े लिखे इंसान हो और सुब्रमण्यम स्वामी, दोनों पार्टी से एक ले, ले लेते हैं ना, ताकि किसी को तकलीफ ना हो। तो सुब्रमण्यम स्वामी भी बहुत नॉलेज है उनका फाइनेंस सेक्टर में, और मनमोहन सिंह खुद भी अपना एक इकोनॉमिस्ट हैं। तो दोनों व्यक्ति अगर अपने अनुभव के आधार पे वार्न करते हैं किसी को, तो आप कह सकते हो कि वार्न ऑफ, है ना, वार्न के साथ आपका ऑफ आएगा।
अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट के। यहाँ पर है विश फॉर, क्या मतलब है? तो किसी वस्तु के बारे में दिया हुआ है यहाँ पे, जिसका मतलब होता है कुछ पाने की, कुछ पाने की इच्छा रखना, तमन्ना होना, है ना। तमन्ना जब मैं जाहिर कर ही दिया हूँ तो आकांक्षा भी बोल सकते हो, है ना। तमन्ना होना, कामना होना, आकांक्षा होना, कुछ पाने की इच्छा होना, तो ये कहलाता है आपका विश फॉर, ठीक है। बहुत सुंदर सुंदर से नाम होते हैं विश का हिंदी में। अब जरा देखो यहाँ पर क्या दिया है, I don't, यहाँ डोंट में कॉमा होना चाहिए था, I don't wish for anything in life, मतलब क्या है कि मैं अपने ज़िंदगी में किसी चीज़ की कामना नहीं रखता, किसी चीज़ की मनो मनोकामना नहीं रखता, तमन्ना नहीं है, कोई आकांक्षा नहीं है, विशेष नहीं है, ये कह रहा है ये। यहाँ पर है वर्दी ऑफ, वर्दी ऑफ का मतलब होता है क्या है? प्रेज और नोट। ये प्रेज और नोट इसका मीनिंग नहीं दिया है, इसका मतलब आपको संकेत दिया है, एकदम इंडिकेट किया है कि ये वाला जब भी आपको फ्रेज मिले ना, समझ जाना इसके बाद या तो प्रेज वाला वर्ड होगा और फिर इसके बाद वाला वर्ड जो होगा वो नोट होगा। क्या मतलब है इसका? तो वर्दी ऑफ प्रेज एक साथ आएगा और फिर वर्दी ऑफ नोट एक साथ आएगा, जिसका मीनिंग होता क्या है? तो इसका मतलब होता है प्रशंसा के लायक होना, किसी चीज़ के प्रशंसा के लायक होना। जैसे यहाँ पर कह रहा है your remarks are really worthy of note, है ना, वर्दी ऑफ नोट क्या मतलब है? वर्दी ऑफ नोट रहे या फिर वर्दी ऑफ प्रेज रहे, दोनों का मतलब है कि आपका जो रिमार्क्स है, टिप्पणी है, किसी के ऊपर जो आप टिप्पणी दिए हो, अपना अपना कुछ एक राय दिए हो, तो वो जो आपका राय है बिल्कुल प्रशंसा के लायक है, है ना। तो वर्दी ऑफ प्रेज या फिर वर्दी ऑफ नोट का मतलब होता है प्रशंसा के लायक होना। नेक्स्ट आपका वांटिंग इन, वांटिंग इन या फिर लैकिंग इन, दोनों का मतलब क्या होता है? तो दोनों का मतलब होता है आपका कि किसी चीज़ की कमी होना। यहाँ पर दिया है she is wanting in common sense, she is wanting in common sense मतलब वह कॉमन सेंस, उसके अंदर कॉमन सेंस की कमी है, ये इसका मतलब है, है ना। और फिर वो आ, उस चीज़ की कमी है किसी के अंदर, तो आप यूज़ कर सकते हो वांटिंग इन या फिर लैकिंग इन। अब नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपका वार्ड ऑफ, क्या मतलब है? वार्ड ऑफ का मतलब होता है कीप एट ए डिस्टेंस। क्या अर्थ है इसका? तो किसी चीज़ को दूर रखना और फिर किसी चीज़ से बचाव करना, खास करके अपने सुरक्षा के लिए बचाव करना, ये कहलाता है वार्ड ऑफ, ठीक है, अपने सुरक्षा के लिए। मान लिया जाए कोई आपको एक मुक्का मारना चाह रहा है, तो आप क्या कर रहे हो, अपने हाँ अपने हाथ को आगे कर रहे हो, मतलब अपने बचाव में, तो भी वहाँ पर आप यूज कर सकते हो वार्ड ऑफ का। अपने बच्चों को बुरे संगति से बचाना चाह रहे हो तो भी वार्ड ऑफ का यूज कर सकते हो और उसको दूरी बनाए रख सकते हो। तो क्या है यहाँ पे वार्ड ऑफ का मतलब होता है दूरी रखना, दूरी बना कर रखना, मतलब अपने सुरक्षा की दृष्टि से, और फिर बचाव करना खुद के लिए, खुद के सुरक्षा के लिए। यहाँ पर क्या दिया है, Hindus believe in many rituals, मतलब बहुत सारे कर्म कांड में बिलीव करते हैं कौन, Hindus. To ward the evils off, मतलब बुरे, एविल्स का मतलब क्या आता है, बुरे आत्मा, है ना, तो बुरे आत्मा से बचने के लिए बहुत सारे रिचुअल्स में बिलीव करते हैं हिंदूस। तो यहाँ पर है वार्ड ऑफ का मतलब बचाव करना। नेक्स्ट है यहाँ पे वेरी ऑफ। देखो इसके पहले पढ़ा था वेरी ऑफ, है ना, तो ये वाला नहीं है, थक जाना, है ना। यहाँ पर वेरी, वेरी का मतलब होता है क्या कि सतर्क होना, सावधान होना, तो किसी चीज़ से। और यहाँ पर देखो चेरी के साथ भी आपका ऑफ दिया है, वेरी एंड चेरी दोनों का मीनिंग होता है सतर्क होना, सावधान होना। वेरी ऑफ, जिसको एक एक मैं बताया था कुछ तो एक वर्ड था सरकम करके, मुझे याद दिलाओ आप लोग कमेंट में, सरकम से कोई सरकम लोक्यूशन नहीं, एक वर्ड था आपका आ, कुछ तो था, मैं आ, मेरा प्रेजेंस ऑफ माइंड से अभी उठ गया है। तो वो भी एक वर्ड आता है जिसका मतलब होता है सरकम। सरकम का मतलब होता है क्या है, चारों तरफ का ज्ञान रखना, उसके बारे में सावधान रहना, तो उसी से वो वर्ड बना है, मेरे दिमाग में अभी उठ गया है। तो wary of and chary of दोनों का मतलब होता है क्या, किसी चीज़ से सतर्क होना, किसी चीज़ के बारे में सावधान होना, या फिर किसी अपने इर्द गिर्द हो, होने वाले जो घटना है उसके बारे में भी जानकारी रखना, तब भी कहलाता है वेरी ऑफ। अब यहाँ पे क्या है एग्जाम्पल में, we should be wary of strangers, मतलब हमें स्ट्रेंजर से, अजनबियों से क्या होना चाहिए, वेरी ऑफ होना चाहिए, सतर्क होना चाहिए, सावधान होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका यर्न फोर। देखो ये यहाँ पर ई ए आर एन वाला नहीं है, अर्न मतलब कमाने वाला नहीं है। <coughs> एक्सक्यूज मी, अब जरा देखिए यहाँ यर्न फोर है, तो यर्न फोर का क्या मतलब होता है, अक्यूट डिजायर। अक्यूट डिजायर का मतलब बहुत स्ट्रांग वाला डिजायर अब आपके अंदर हो, है ना, वही तमन्ना और आकांक्षा वाली बात हो जाती है, इच्छा वाली बात। और यहाँ पर है लॉन्ग के साथ फोर, तो लॉन्गिंग का मतलब ही होता है किसी चीज़ की इच्छा रखना। तो यर्न फोर रहे या फिर लॉन्ग फोर रहे, दोनों का मतलब क्या होता है, तो किसी चीज़ के लिए तरसना, किसी चीज़ के लिए तरस उठना, और जो कहते हैं किसी व्यक्ति से मिलने के लिए तड़प उठना, है ना। जैसे आप लोग गाना गाते हो ना, एक गाना कौन सा नहीं है कि मुझे जीने नहीं देती है यादें तेरी, है ना। तो इस तरीके के जो गाना गाते हो तो कब गाते हो, जब मतलब आ, आ, किसी से मिलने के लिए अगर आप तड़प रहे हो, तरस रहे हो, तो उस सेंस में भी ये गाने आपके मुंह से ऐसे भी निकल जाते हैं कि मुझे जीने नहीं देती है यादें तेरी। तो यर्न फोर हो या फिर लॉन्ग फोर हो, इन दोनों का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए तरसना, किसी व्यक्ति के आ, किसी व्यक्ति से मिलने के लिए आ, थोड़ा तरसना, तड़प उठना। यहाँ पर क्या दिया है, she yearned for the return to her own home, मतलब वह अपने घर वापस आने के लिए क्या हो रही है, तरस रही है, मतलब तड़प रही है, है ना। तड़पने वाला मतलब बहुत ज़्यादा शोक वाला तड़प नहीं, तड़प का मतलब कि जो बोलते हैं ना स्वीट पेन, स्वीट पेन मतलब समझते हो। मुझे अभी भी याद है, एक डॉक्टर से मिलने गया था जब मेरे चेहरे पे एक पिंपल निकल आया था, जब मैं कॉलेज में था। तो अपने कॉलेज में ही हॉस्पिटल था, हॉस्पिटल गया तो एक बंगाली डॉक्टर थे, तो मैंने बात किया उनसे, तो आ, मैं चेहरे को दिखाया कि सर एक देखिए रेड पूरा आ गया है पिंपल, थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा। तो कहते हैं क्या बुराई है इसमें, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो क्या प्रॉब्लम है, क्यों इसको ठीक करना चाहते हो। तो मैं बोला सर ये दर्द करता है। तो दर्द करता है? बोला हाँ सर। तो मैंने बोला कि सर दर्द तो करता है लेकिन थोड़ा सा मीठा मीठा दर्द करता है, मतलब बात समझ रहे हो, आप लोग सेंस को पकड़ पा रहे होगे। तो वो जो मीठा दर्द होता है ना, यही वाला दर्द होता है यर्न फॉर करने में, किसी के इंतज़ार में अगर आप तरसते हो तो वो मीठा मीठा वाला पेन होता है, है ना। और चलो बहुत बातें हो गई, तो इसका मतलब मैं बता दिया आपको क्या होता है। फिर क्या है यहाँ पर, जेलस, जिलस फॉर और फिर जिलस अबाउट। और ये जिलस है, ये जेलस नहीं है, ध्यान देना, ये जेलस वाला नहीं है जिसका मतलब होता है डा होना, किसी ईर्ष्या होना, है ना। तो ये जेलस है और ये जिलस है, ये जी है और ये जे है, ऐसे पढ़ना। तो ये जिलस फॉर हो या फिर जिलस अबाउट है, तो क्या अर्थ होता है? इसका मतलब होता है क्या कि किसी चीज़ के लिए उत्सुक होना, बिल्कुल जोश से भरा होना, है ना। जैसे मान लिया जाए यहाँ पर अपने कंट्री के ऑनर के बारे में बात कहा है किसी सोल्जर का, तो किसी कंट्री अगर आपके मान सम्मान है उसको बचाने के लिए आप बिल्कुल हमेशा जोश से भरे रहते हो कि चाहे जो भी यान पड़े मुझे तो इसको बचा के रखना है, है ना, अपने प्रतिष्ठा को, अपने ऑनर को। तो जिलस फोर का और फिर जिलस अबाउट का मतलब होता है क्या, उत्सुक होना, बिल्कुल जोश से भरा होना, ऊर्जावान होना। यहाँ पर दिया है a good soldier is always zealous for his country's honour, मतलब अपने कंट्री के ऑनर के लिए, प्रतिष्ठा के लिए, मान सम्मान के लिए एक सोल्जर हमेशा क्या होता है, एक सेना, एक सैनिक हमेशा क्या होता है, जिलस फोर होता है या फिर जिलस अबाउट होता है, मतलब जोश से भरा होता है, उत्सुकता से भरा होता है, बिल्कुल एनर्जी से भरा होता है। मैं सबको बता दिया और हमेशा की तरह फिर से मैं एक बार आपका रिकैप करवा देता हूँ ताकि आपको रिवाइज़ करने में ज़्यादा टाइम ना लगे। अब एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करो या ना करो, शेयर करने का भी तरीका होना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी ग्रुप में आप जा रहे हो और बार बार मेरी वीडियो को शेयर कर रहे हो, उससे क्या होगा, बंदा इरिटेट हो जाएगा, आपको ब्लॉक कर देगा, तो आपका नुकसान हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि मेरे वजह से आपका नुकसान हो। हाँ, आप क्या कर सकते हो, सिर्फ टाइप करके बता सकते हो किसी को, किसी ग्रुप में कि trigitam नाम का एक चैनल है, वहाँ पे जाओ, आप लोग अच्छे से पढ़ पाओगे। इस तरीके से शेयर किए जा सकते हैं, लेकिन लिंक को शेयर कर करके किसी को परेशान नहीं करना है। और जहाँ तक लाइक की बात है, लाइक तो आपका करने में कोई कुछ ज़्यादा नहीं है, है ना। करोगे लाइक तो क्या होगा, अगले बंदे जो भी विजिट करेंगे चैनल पे लगेगा हाँ सर ने अच्छा पढ़ा रखा है, इसका मतलब है कि इससे किस चीज़ से रिफ्लेक्ट होगा, आपके लाइक से, ताकि दूसरों को पता चले। और कमेंट भी किया करो, कमेंट भी करने से क्या होता है, कमेंट करने का मैं तरीका पहले भी बताया हूँ कि कमेंट करने से आपको क्या फ़ायदे हैं और कितने बार रिवाइज़ किया, क्या नहीं किया। तो वैसे आप एक दो तीन लिख दिया करो। और हाँ, लिखो first time watching, second time watching, third time watching, one two three लिख देते हो तो कोई लोगों को लगता है कि दस में कितना रेटिंग मिला है सर को, है ना, ऐसा भी सेंस आ सकता है। तो ऐसा मत कहो। आ, ये ज्ञान मुझे किसी स्टूडेंट ने ही दिया कि सर वन टू थ्री लोग लिखते हैं तो किसी को आ, कुछ अलग ही इसका सेंस आ सकता है, लेकिन वैसा मेरा मानना नहीं है, क्योंकि आ, हर एक वीडियो के नीचे कमेंट में मैं एक लिंक दे रखा हूँ, how to learn vocabulary video करके, उसको देखने के बाद लोग इसको यूज़ करते हैं, फ़ायदा भी होता है इससे। मैं ज़्यादा कुछ आपको नहीं बोलता कि फालतू फालतू कमेंट करो, है ना। वैसे भी शेरो शायरी भी कर सकते हो मोटिवेशन के लिए, और फालतू का नहीं, बाकी आपकी मर्जी, कमेंट तो आपका है, मेरा नहीं।
अब जरा देखो यहाँ पर मैं क्या करने वाला था, रिकैप है ना। रिकैप, रिकैप का क्या मतलब होता है? रिकैप का मतलब होता है रिकैपिचुलेट का एक शॉर्ट फॉर्म होता है, जिसका मतलब होता है किसी को संक्षेप में फिर से दोहरा देना। तो मैं दोहराने जा रहा हूँ, देखो यहाँ है वर्स इन। वर्स इन का मतलब होता है क्या? एक्सपर्ट इन। दोनों का मतलब होता है कुशल होना, निपुण होना। नेक्स्ट आपका वोट फॉर अ पर्सन, मतलब किसी व्यक्ति के लिए वोट देना, मतदान देना। यहाँ पर है वोट ऑन, रिजोल्यूशन के सेंस में किसी प्रस्ताव पर सहमति देना या फिर स्वीकृति देना। नेक्स्ट आपका वोट के साथ टू आया है और वोट के साथ टू आ जाए तो इसका मतलब क्या होता है कि किसी अधिकार के लिए किसी व्यक्ति को चुनना, है ना। और इसी तरीके से मैं वोट ऑफ बताया, वोट ऑफ या फिर वोट आउट और वोट इन, इसका मतलब होता है क्या है? किसी को चुनाव में हरा देना, और इसका मतलब होता है किसी को चुनाव में जिता देना। नेक्स्ट है वेंचर अपॉन। वेंचर अपॉन का मतलब होता है कोई जोखिम भरे व्यवसाय या फिर बिजनेस को अपने हाथों लेना। नेक्स्ट आपका when of. When of का मतलब होता है प्राउड ऑफ, जिसका मतलब होता है किसी चीज़ का घमंड होना, किसी चीज़ का अभिमान होना। नेक्स्ट है आपका क्या? वेक्स्ड विथ। वेक्स्ड विथ का मतलब होता है किसी व्यक्ति से किसी व्यक्ति से परेशान हो उठना। और वेक्स्ड एट का मतलब होता है किसी थिंग, मतलब किसी के अब्सेंस, किसी के बिहेवियर से क्या होना, परेशान होना, तंग होना। नेक्स्ट आपका वेट अपॉन। वेट अपॉन का मतलब अटेंड, अटेंड अपॉन होता है। अटेंड अपॉन का भी मतलब होता है टू सर्व करना, किसी की सेवा में होना। नेक्स्ट है वेट फॉर, मतलब किसी व्यक्ति के इंतजार में होना। नेक्स्ट आपका वेरी ऑफ। वेरी ऑफ का मतलब होता है क्या? तो थक जाना, उब जाना, बोर हो जाना। नेक्स्ट आपका वॉर्न अगेंस्ट। वॉर्न अगेंस्ट का मतलब होता है किसी खतरे, लापरवाही, गलती के लिए चेतावनी देना। और एक बताया था वॉर्न ऑफ है यहाँ पे, तो इस वॉर्न ऑफ का मतलब होता है क्या? किसी खतरे के बारे में चेतावनी देना और अपने अनुभव के आधार पर। और अगर यहाँ ऑफ के जगह पर डबल एफ वाला ऑफ आ गया तो वॉर्न ऑफ का मतलब क्या बताया था? किसी को मना करना, किसी काम करने से रोकना। नेक्स्ट आपका विश फॉर। विश फॉर का क्या मतलब होता है? विश फॉर का मतलब होता है किसी चीज़ की चाहत होना, किसी कुछ पाने की इच्छा होना, तमन्ना होना, कामना होना, आकांक्षा होना, जिसका जो नाम है खुश हो जाना और अपने कमेंट में एक स्माइली दे देना। फिर है वर्दी ऑफ। वर्दी ऑफ का मतलब क्या होता है? Worthy of, worthy of praise या फिर वर्दी ऑफ नोट, अगर ऐसा रहे तो इसका मतलब होता है प्रशंसा के लायक होना। नेक्स्ट है वांटिंग इन या फिर लैकिंग इन, इन दोनों का मतलब होता है क्या? किसी चीज़ की कमी होना। नेक्स्ट है आपका वार्ड ऑफ। वार्ड ऑफ का मतलब होता क्या है? तो इसका मतलब होता है कीप एट अ डिस्टेंस, मतलब दूर रखना, बचाव करना खुद के सुरक्षा में। नेक्स्ट है वेरी ऑफ या फिर चेरी ऑफ, दोनों का मतलब होता है सतर्क होना, सावधान होना। नेक्स्ट है यर्न फॉर। यर्न फॉर का मतलब होता है अक्यूट डिजायर, लॉन्ग फॉर, मतलब किसी चीज़ के लिए तरसना, किसी व्यक्ति से मिलने के लिए तड़प उठना, है ना। और जानते हो आप लोग, इसलिए बहुत सारे गाने बने हैं, परदेशियों से ना अखियाँ मिलाना, है ना। क्यों? क्योंकि बाद में यही चीज़ करना पड़ेगा अगर अखियाँ मिलाते हो तो। अभी चुपचाप पढ़ाई पे ध्यान दो, करियर बनाने पे, बाद में बहुत सारे अखियाँ मिलेंगी आपको। नेक्स्ट है जिल्लस फॉर या फिर जिल्लस अबाउट, इसका मतलब होता है उत्सुक होना, जोश से भरा होना। तो चलिए आज का क्लास हम लोग यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much. और आप लोग इस चैनल को थोड़ा सा ग्रो करने में हेल्प करो, चाहे जितना ही हो पाता है आपसे।
और किसी को लगता है कि सर के लिए मुझे आ, कुछ करना चाहिए इन the sense कि चैनल का ग्रोथ हो, तो आप लोग अपना अपना तरीका से मुझे राय सजेशन दे सकते हो कमेंट में। और ये आखिरी चैप्टर है इसलिए मैं थोड़ा सा बकवास की बातें करा। वैसे मैं कभी भी कभी भी बिलीव नहीं करता, कभी भी in the sense online videos की बात कर रहा हूँ, वरना ऑफलाइन में मैं इतने गप्पे मारता हूँ स्टूडेंट के साथ, इतनी कहानियाँ बताता हूँ, ऐसी ऐसी बातें बताता हूँ कि लोगों को लगता है कि बस सर के हर एक बातों में कुछ ना कुछ ज्ञान छुपा हुआ है। तो ऑफलाइन और ऑनलाइन की अलग बातें होती है। ऑनलाइन में मैं चाहता हूँ कि आप लोग भटको नहीं और सीधा पॉइंट पे आओ और अच्छे तरीके से पढ़ाई करो विदाउट वेस्टिंग your time. तो चलिए आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.